This news is brought to you by Bhardwaj electronic and electrical works Barmat. यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक व बिजली सामान गारंटी के साथ उचित दामों में उपलब्ध है। नमस्कार, आप देख रहे हैं हिमाचल अपडेट और अब खबर सुंदरनगर से। प्रदेश में तीसरे मोर्चे को लेकर लोकसभा क्षेत्र कांगड़ा के पूर्व सांसद डॉक्टर राजन सुशांत ने मंडी जिला के सुंदरनगर से आगाज कर दिया है। राजन सुशांत ने कहा कि प्रदेश में तीसरे मोर्चे का गठन हो गया है और 25 अक्टूबर को विजयदशमी के दिन शिमला में इसकी घोषणा कर दी जाएगी। इस अवसर पर डॉक्टर राजन सुशांत ने प्रदेश की भाजपा और पूर्व की कांग्रेस सरकार पर भी जमकर हमला बोला। डॉक्टर राजन सुशांत द्वारा हिमाचल प्रदेश की जयराम सरकार से अच्छा राज्यपाल शासन बनाया। वीरवार को जिला मंडी के सुंदरनगर में आयोजित प्रेस वार्ता में डॉक्टर राजन ने प्रदेश में राजन सुशांत द्वारा हिमाचल प्रदेश के लाखों एनपीएस कर्मचारियों की पेंशन बहाली को लेकर भी अपना समर्थन दिया।
आज मैं सुंदरनगर आया हूँ दो बड़ा एजेंडा लेकर के। पहला एजेंडा है एनपीएस को हटाओ और ओल्ड पेंशन स्कीम लाओ। और दूसरा एजेंडा है हिमाचल प्रदेश में क्षेत्रीय दल का गठन। जहाँ तक ओपीएस का सवाल है, इसके लिए बहुत बड़ा संघर्ष हिमाचल प्रदेश की धरती पर चल पड़ा है। 24 तारीख को 24 अक्टूबर को प्रत्येक जिला मुख्यालय में हजारों की संख्या में हिमाचल प्रदेश के एनपीएस कर्मचारी इसमें शामिल होंगे, ओपीएस के भी शामिल होंगे, रिटायर्ड पेंशनर भी शामिल होंगे और सरकार पर दबाव बनाएँगे कि ओल्ड पेंशन स्कीम जल्दी लागू करें। क्षेत्रीय दल की बात है, मैं बड़े लंबे राजनीतिक जीवन में इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि हिमाचल प्रदेश को आज ज़रूरत है ऐसे दल की जिसका कार्यकर्ता भी हिमाचल प्रदेश का हो, जिसका नेता भी हिमाचल प्रदेश का हो, जिसका हाईकमान भी हिमाचल प्रदेश का हो। क्योंकि अभी तक का कटुआ अनुभव है, समस्याएँ हिमाचल की हैं, अधिकार हमने दूसरे राज्यों से लेने हैं। जब दूसरे राज्यों से दो दो हाथ करने की बात आती है तो चाहे भारतीय जनता पार्टी का हाईकमान हो, चाहे कांग्रेस का हाईकमान हो, चाहे कोई अन्य हाईकमान हो, वो बैलेंस देखते हैं कि अन्य राज्यों में कितने एमपी हैं, कितनी ताकत है, तो उस मामले में हिमाचल बड़ा कमज़ोर सिद्ध होता है। और वो क्षेत्रीय दल का गठन मैं करने जा रहा हूँ। 25 अक्टूबर को विजयदशमी के शुभ अवसर पर प्रदेश की राजधानी शिमला में इसकी घोषणा करूंगा। उनकी सरकार तो है नहीं, इससे बेहतर तो राज्यपाल का शासन होता। माँ जी की बहुत लंबी चौड़ी स्टेटमेंट पड़ी है। मुझे दुख भी पहुंचा है कि जीवन के इस पड़ाव पर शांता कुमार जी बड़ी वेदना के साथ कह रहे हैं कि मेरे खिलाफ जो मामला किया है वो पार्टी के ही लोगों ने किया है। पर व्यक्तिगत सवाल नहीं है, सवाल यह है कि यह तो छोटी सी बात है।